फिल्म इंडस्ट्री में manisha koirala ने काफी समय तक राज किया था। एक वक्त उनकी करियर कामयाबी की उड़ान ऐसे भर रही थी कि हर तरफ सिर्फ और सिर्फ manisha koirala का ही नाम हर किसी की जुबां पर होता था। नाइन्टीज़ के दौर में वो भी एक जमाना हुआ करता था जब manisha koirala की खूबसूरती, उनकी एक्टिंग और उनकी पहचान हर किसी को उनकी तरफ खींचा करते थे। फिर चाहे वो सलमान खान हो या फिर शाहरुख खान हो, फिर चाहे वो आमिर खान हो, हर किसी के साथ उस वक्त के हर बड़े एक्टर्स के साथ manisha koirala का रिश्ता था फिल्मी रिश्ता, जिसे हमेशा हर वो एक्ट्रेस छूना चाहती थी, उस जिंदगी को अपना बनाना चाहती थी। लेकिन उसी जिंदगी में manisha koirala जब खो गई, स्टारडम का नशा जब सर चढ़कर बोलने लगा, तो मनीषा देखते ही देखते बॉलीवुड से नाइन्टीज़ के आखिरी समय में, आखिरी दौर में दूर होने लगी। और फिर क्या, तमाम लोगों के साथ जिस manisha koirala का नाम जुड़ा, तमाम बॉलीवुड सितारे और तमाम बड़े सेलिब्रिटी बिजनेसमैन के साथ जिस manisha koirala का नाम जुड़ा, उन्होंने अपनी जिंदगी के एक ऐसे पड़ाव का सामना किया जिसका उन्होंने सपनों में भी नहीं सोचा था। जी हाँ, उनकी गंभीर बीमारी कैंसर की हम बात करेंगे। कैंसर से लड़ती हुई manisha koirala जिस तरह से जिंदगी को आखिरी तक जाते हुए देख चुकी थी, जिन्होंने जिंदगी को एक ऐसे सिचुएशन से डील करते देखा था जिसके बारे में आज भी बात करती हुई मनीषा रो पड़ती है। हाल ही में उन्होंने इसी बीमारी को लेकर जागरूकता फैलाते हुए एक खास मौके पर पहुंचकर इसे लेकर फिर से अलर्टनेस जारी की है। जानेंगे आप मनीषा कैसे इस बीमारी से बाहर हुई, किस तरह से तड़पी थी मनीषा, कैसे इस इलाज को लेकर मनीषा की खुद की सहन शक्ति थी जिसकी बदौलत उन्होंने गंभीर बीमारी को हरा दिया था। आइए देखते हैं ये स्पेशल रिपोर्ट। मनीषा आज कैसी जिंदगी जी रही हैं और कैसे फिल्मों से दूर होकर मनीषा की हो गई है ये दशा। देखिए रिपोर्ट।
जी हाँ, अपनी गंभीर बीमारी कैंसर को लेकर, गंभीर बीमारी, घातक बीमारी कैंसर को लेकर manisha koirala ने हाल ही में जो राज खोले हैं हॉस्पिटल को लेकर, शहरों में हॉस्पिटल को लेकर, उसे सुनकर हर कोई यही कहेगा, कैंसर जैसी घातक बीमारी से राहत पाने के लिए खुद में सबसे ज्यादा भरोसा करने की जरूरत है। manisha koirala ने जानकारी दी है कि कैंसर से लड़ने के लिए सालों तक उन्हें सबसे ज्यादा अपने आप पर भरोसा करना पड़ा। चार दीवारी के अंदर जब कैद रहती थी manisha koirala, गंभीर बीमारी कैंसर से लड़ने के लिए सिर्फ उम्मीद की राह पर चलकर उन्होंने इस बीमारी को हराया।
सिर्फ और सिर्फ उम्मीद ने उन्हें मदद दी इस बीमारी से बाहर निकलने में। उन्होंने ये भी बताया कि ये बीमारी इतनी खतरनाक थी कि एक समय वो पूरी तरह से हार गई थी और वो डर गई थी, जिसकी वजह से तकलीफ, जी हाँ दर्द, कैंसर के दर्द से इस तरह वो परेशान थी कि वो चाहती थी इस बीमारी के साथ वो भी चली जाए और ऐसी ही वो दुआएं करती थी। लेकिन पॉजिटिविटी, लाइफ की टुवर्ड्स पॉजिटिविटी अगर आज manisha koirala के अंदर है तो वो सिर्फ और सिर्फ कैंसर को हरा देने की वजह से है, कैंसर से लड़कर नई जिंदगी पाने की वजह से। उन्होंने कहा कि वो हर किसी के आगे यही कहना चाहेंगी, गिड़गिड़ाती हुई वो नजर आई, कहे कि अपनी बीमारी को हमेशा ही छोटा ना समझे और हर एक इंफॉर्मेशन और वार्निंग साइन को सीरियसली लिया जाए। ये कहना था manisha koirala का। जी हाँ, फिल्म इंडस्ट्री में नाइन्टीज़ के दौर में manisha koirala ने काफ़ी ज़्यादा काम किया था। अगर आपको पता ना हो तो बता दें, करोड़ों की संपत्ति की, अरबों की संपत्ति मनीषा मालिक है, जो कि अपने आप में नेपोलियन तो है, नेपोलियन फिल्मों में जिन्होंने काम किया। उनचास साल की manisha koirala ने अपनी शादीशुदा जिंदगी को दो साल में ही खत्म कर दिया था। सम्राट दहल से अलग होने के बाद manisha koirala फिल्म इंडस्ट्री से दूर होने के बावजूद कभी भी खुद को अकेला नहीं करने देती थी। लेकिन हाँ, घर पर बीमारी की वजह से कैद रही मनीषा की स्थिति काफी ज्यादा बिगड़ गई थी। नाइन्टीज़ में आमिर खान से लेकर सलमान खान जैसे बड़े हीरो के साथ, शाहरुख खान के साथ काम कर चुकी मनीषा अपनी ज़िंदगी में आज अकेली ज़रूर है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक विचार है उनके अंदर, जिसके कारण कैंसर के प्रति वो जागरूकता कुछ ऐसे फैलाती नजर आई। सुनिए मनीषा ने क्या क्या कहा इस वीडियो में।
Yeah, thank you for the question. Basically, uh, what I have seen with me, as well as after I became ill, I used to ask a lot of doctors and experts, uh, why certain patients do well and why certain patients don't do well. And invariably, uh, the answer popped up was that they had a good support system. Of course, they had a very good, uh, surgery and the treatment and all that. But besides, and the main, uh, treatment is the emotional family or friend, some, some support system. And, uh, I think to me, that was my immediate family, like my mom and my dad. And so my mother has always been the pillar of strength to me. And in times of crisis, she really rises to more than what one expects. So she was there for me. Um, But also I have to say that I had wonderful doctors. I had phenomenal surgeon, phenomenal oncologists who were there for me, who were available for, because as a patient, you really emotionally depend on your doctors. So, um, they were available for any kind of questions I had. And, uh, so I'm thankful and grateful for that, you know. Um, I guess, uh, your family, your friends, your support system, uh, whom do you fall back on when everything else is going wrong? So all that matters, to have, uh, have a strong support system.
Uh, so Ajay, Doctor Ajay sir, uh, you know, uh, Manisha ma'am already said that, uh, you know, awareness is most important. Today we talk about treatment, but no one is ready to talk about awareness, right? People hardly talk about awareness. Don't you think things should be worked on this?
Oh, definitely. Like I said, uh, you know, awareness talk has been there for a long time. Why it has not taken off is people were afraid of cancer for a long time. Even a woman who finds a lump in the breast wouldn't come forward. But today, because of, uh, you know, people coming forward, like Manisha coming forward and talking about cancer and talking about how it can be cured or do well, there are a lot of, we, we use our own patients called Pink Hope, where patients come forward and talk about how they're living a normal life. When people see that, for example, you look at diabetes, people are not afraid of diabetes. They know that can be controlled. Similarly, cancer field, it is happening. And having cancer centers like this again, it de- demystifies the myth that people were afraid to come to cancer centers in the past. Today, cancer centers is where majority of the patients come because they want the right treatment, they want the focused approach. And they hear from word of mouth from families, you know, it is not a disease to be feared. So because of that, early patients are coming now. You look at, uh, in our Bangalore, when we did a study of breast cancer patients, over thousand patients we did, nineteen, two thousand five, seventy percent were coming in advanced stages. Today, nearly seventy-five percent are coming early stage. So huge difference has happened just by creating awareness and showing patients. It is important for patients to come and talk. Like what you have done, if people come and talk, people feel nothing to be afraid about. That is the key.
Homeopath and Ayurveda can cure cancer?
I just want to add something. Uh, actually, uh, preventive lifestyle is, Mickey is an expert on that. So, uh, probably I'll give the mic to him after I finish. But whatever little I know, uh, Doctor Saab, is that, uh, in our part of the world, in, um, Uh, non-communicable disease, which is like cancer and lung, lungs and other, are actually on the rise. So that is lifestyle, uh, induced. So we know that lifestyle, we need to have a correct lifestyle, but we don't really apply that. So slowly, slowly, I think with the help of the hospitals, the experts and more professionals like him, we can speak about how to have a healthier lifestyle, what are the choices that we have, and, uh, and correct it. And, uh, cancer is cured when it's detected early, isn't it, doctor?
जी हाँ, ये था हमारा शो manisha koirala और उनकी बीमारी को लेकर। फिर लौटेंगे ऐसे ही फिल्मी सितारों की जिंदगी के तमाम किस्से आपके बीच पेश करने के लिए। अभी के दीजिए हमें इजाजत और बॉलीवुड इंडस्ट्री की जुड़ी हर खबर, यहाँ के एंटरटेनमेंट से जुड़ी हर खबर पाने के लिए आप देखते रहें next nine news. नमस्कार।